दोस्तों, आप लोगों ने Woolly Mammoths के बारे में तो सुना होगा। ये करीबन 11,000 साल पहले इंसानों के साथ कोएग्जिस्ट किया करते थे और होमोसेपियंस नहीं आइस एज के दौरान इसको हंट करके एक्सटिंक्ट कर दिया। दोस्तों, अब यही Woolly Mammoths, इनके कई स्पेसिमेन हमें मिले हैं। कई स्पेसिमेन तो इस प्रकार से Woolly Mammoth के बच्चे के आप देख सकते हैं, बिल्कुल वेल प्रिजर्व्ड है। तो इस प्रकार के हमें काफी स्पेसिमेन्स मिले और अब इन्हीं का इस्तेमाल करके इन Mammoths को 2027 तक वापस रीइंट्रोड्यूस करने का काम एक कंपनी ने अपने कंधे पर उठा लिया है। तो इस कंपनी एक स्टार्टअप है, इसको ऑलरेडी फंडिंग भी मिल चुकी है और ये कह रही कि बाई 2027 इन लोगों ने एक प्लान बना लिया है जिसके थ्रू Woolly Mammoths वापस से आर्कटिक रीजन में अगर रेगुलेटरी क्लियरेंसेस मिल गए तो इनको रीइंट्रोड्यूस भी कर दिया जाएगा। और इसके पीछे ये कारण दे रहे हैं। इनका कारण है कि अगर ये Woolly Mammoth सक्सेसफुली रीइंट्रोड्यूस हो गए आर्कटिक में तो वो आइस एज से, तो वो क्लाइमेट चेंज से, माफ कीजिएगा, लड़ने में काफी सक्सेसफुल हो सकते हैं। यानी एक प्रकार का क्लाइमेट जी, जियो इंजीनियरिंग टेक्निक इन Woolly Mammoths के द्वारा खेला जाया जा रहा है। तो क्या हो रहा है, क्या है उनका प्लान, सब कुछ आइए आज की इस क्लास में हम देखते हैं। बहुत इंटरेस्टिंग क्लास है, अंत तक देखिए। स्पीड अगर बढ़ाना है तो 1.5, 1.75x पर आप देख सकते हैं। तो न्यूज में क्या है, न्यूज में है दोस्तों साइंटिस्ट Woolly Mammoth को वापस से लाना चाहते हैं, लेकिन at the same time ethicists हैं जो कि थोड़े से आनाकानी भर रहे हैं। वही दूसरी तरफ अगर आप देखें तो इंडिया में भी न्यूज में आप देख सकते हैं प्लेइंग गॉड, Woolly Mammoth को वापस से रिजरेक्ट किया जाएगा यूजिंग डीएनए स्प्लाइसिंग। तो दोस्तों यहाँ पे आपको बताना चाहूंगा एग्जैक्टली Woolly Mammoth नहीं आने वाले हैं। Woolly mammoth like species rather एक एशियन एलिफेंट और Mammoth का हाइब्रिड आने वाला है। तो क्या होने वाला है उसको आज हम जानेंगे। इससे पहले आगे बढ़े दोस्तों, आपको बता दूं मेरा नाम Kinjal Choudhary है और मैं आप सभी का PathFinder पर स्वागत करता हूं। आप मुझसे मेरे टेलीग्राम चैनल पर जुड़ सकते हैं जहां पर लेक्चर के उपरांत आपको पीडीएफ अपडेट्स मिल जाएंगे। साथ ही साथ दोस्तों आपको बता देता हूं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक लिंक है, तो अगर आपको कुछ भी सवाल है, आप मुझसे जुड़ना चाहते हैं तो उस पर आप अपना नंबर वगैरह पोस्ट कर सकते हैं, अपने सवाल को पोस्ट कर सकते हैं एंड मैं आपसे जरूर जुड़ूंगा उस नंबर के प्रयास से। तो जो भी आपकी सब्सक्रिप्शन रिलेटेड क्वेरी है आप उसको वहां पर पोस्ट कर दें। तो दोस्तों आप देख सकते हैं न्यूज में क्या है। न्यूज में एक बायोटेक स्टार्टअप है कोलोसल, तो उसने कहा है कि वो Woolly Mammoth को रिसरेक्ट करेगी और इसके लिए क्रिस्पर टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करेगी। तो दोस्तों Woolly Mammoth को वापस से खत्म, एक्सटिंक्ट हुए Woolly Mammoth को वापस से पृथ्वी में लाना यानी डी एक्सटिंक्शन का जो काम है, इसका सपना देखा था हार्वर्ड के साइंटिस्ट जॉर्ज चर्च ने, जिनकी तस्वीर आप इस वक्त देख रहे हैं। तो इन्होंने ही सबसे पहली बार इस प्रकार का सजेशन दिया था कि जेनेटिक इंजीनियरिंग के इस्तेमाल से हम Woolly Mammoths को वापस पृथ्वी में ला सकते हैं। तो दोस्तों अगर आप देखें Woolly Mammoth ये 10,500 साल पहले एक्सटिंक्ट हुए हैं। पृथ्वी में आइस एज उस वक्त चल रही थी, उसी वक्त ये एक्सटिंक्ट हुए हैं और इसके पीछे इंसान भी जिम्मेदार है। इंसान ने ओवर हंटिंग, ओवर एक्सप्लॉइटेशन किया है और साथ साथ क्लाइमेट चेंज भी जिम्मेदार है।
तो दोस्तों अगर इनकी डी एक्सटिंक्शन अचीव हो गई, यानी कि एक्सटिंक्ट जानवर को वापस से पृथ्वी में हम लाने में सक्सेसफुल हो गए, तो ये एक प्रैक्टिकल वर्किंग मॉडल हो जाएगा जिनके द्वारा हम अन्य इस प्रकार की एक्सटिंक्ट प्रजा, प्रजातियों को भी आने वाले दिनों में वापस पृथ्वी में रिजरेक्ट कर सकते हैं, यानी वापस खड़ा कर सकते हैं। तो वुली मैमथ है क्या? तो वुली मैमथ अगर आप देखें दोस्तों तो वो लगभग अफ्रीकन एलिफेंट के साइज वाले जानवर हुआ करते थे। 2.7 टू 3.4 मीटर उनकी शोल्डर हाइट थी। ये वुली मैमथ का बेबी है जो कि कंप्लीटली आप अगर देखें तो प्रिजर्व्ड है, वेल प्रिजर्व्ड है, क्योंकि ये बर्फ की सिल्ली में गिर गया था और इसके बाद इसकी बर्फ में ये प्रिजर्व्ड रहा। तो दोस्तों आप देख सकते हैं इंसानों ने इस तस्वीर में जैसा आप देख सकते हैं रिक्रिएटेड है, नाट्य रूपांतरण है। तो इसमें आप देख सकते हैं इंसानों ने काफी हंटिंग की, वो वुली मैमथ का इस्तेमाल किया करते थे इसके बोन के लिए, इसके टस्क के लिए, तो उससे वो टूल्स बनाते थे लड़ने के लिए, हंटिंग के लिए, आर्ट्स की तरह, आर्ट की सामग्री की तरह उपयोग किया करते थे, रहने के लिए इसके हड्डियों का इस्तेमाल करते थे और खाने के लिए तो इसको मारते ही थे। तो दोस्तों अगर हम ह्यूमंस की बात करें तो आज हमें जो भी नॉलेज है वुली मैमथ का वो सब हमें इनके फॉसिल से मिला है, स्केलेटल रिमेन से मिला है और इस प्रकार के फ्रोजन स्पेसिमेन से भी मिला है। तो दोस्तों ये हमें पृथ्वी में अलग-अलग जगहों पे आर्कियोलॉजिस्ट्स को, रिसर्चर्स को मिले हैं। तो क्या टेक्नोलॉजी इस्तेमाल करने वाली है ये कंपनी जिसके द्वारा वुली मैमथ लाइक स्पीशीज को, एक हाइब्रिड को रिजरेक्ट किया जाएगा? तो देखिए दोस्तों इसमें क्या होने वाला है। तो दोस्तों सबसे पहले इस प्रकार के वेल प्रिजर्व्ड वुली मैमथ के शरीर से हमने क्या किया है, तो इसके जीनोम्स को एक्सट्रैक्ट किया है, जीनोम एक्सट्रैक्ट किया है और इसके बाद दोस्तों हम इस स्पेसिमेन से जीनोम्स रिकवर करके इसको हम कंपेयर करेंगे एशियन एलिफेंट के जीनोम से। एशियन एलिफेंट के जीनोम से, genome is the complete sequence, A T G C C G A T करके जो कंप्लीट जेनेटिक सीक्वेंस है वो हम Mammoth का एशियन एलिफेंट के जीनोम से कंपेयर करेंगे। कंपेयर करने के बाद हम देखेंगे, आइडेंटिफाई करना चाहेंगे कहां कहां पे अंतर है। तो दोस्तों ज्यादा अंतर नहीं है, आप अगर देखें तो 99.6% जो डीएनए है एशियन एलिफेंट का और Mammoth का सेम है। तो बाकी के 0.4% डीएनए में वो कौन से डी, वो कौन सा आप हम जानना चाहेंगे वो कौन से जीन्स हैं जिसकी वजह से Mammoth के डेंस हेयर होते हैं कंपेयर टू एलिफेंट, उसके थिक फैट होता है जिस वजह से वो माइनस फोर्टी डिग्री सेल्सियस जैसे टेम्परेचर में भी सर्वाइव कर जाता है। तो हम वो आइडेंटिफाई करना चाहेंगे, तो उसके लिए कौन से जीन्स जिम्मेदार हैं। एक बार वो जीन्स को हम आइडेंटिफाई कर लिए तो फिर वो जीन्स को हम क्रिस्पर कैस नाइन टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करेंगे।
क्रिस्पर दोस्तों आप समझिए एक प्रकार का कैंची है जो उस जीनोम सीक्वेंस में से जो जो रेलिवेंट जीन का डेटा है वो काट के हम निकाल सकते हैं, निकाल के हम उसको हाथी के जीनोम में चिपका देंगे। तो इस प्रकार से एलिफेंट में हम कुछ एडेड जीन्स जो Mammoth का होगा वो डाल देंगे। तो इस प्रकार से ये जो एलिफेंट का जीन होगा इसमें Mammoth के भी गुण होंगे। तो ये जो सेल बनेगा इस प्रकार से, इसका न्यूक्लियस हम एक हाथी के सेल में उसको ट्रांसप्लांट कर देंगे और उसी को डिवाइड, उसी को ग्रो करवाएँगे और मल्टीप्लाई होके ये एग सेल, ये एक एग सेल एम्ब्रियो में कन्वर्ट हो जाएगा। फिर इस एम्ब्रियो को हम एक सरोगेट एलिफेंट का भी इस्तेमाल कर सकते हैं जिसमें ट्रांसप्लांट कर सकते हैं, या फिर यहाँ पे साइंटिस्ट कह रहे हैं कि हम एक आर्टिफिशियल वूम्ब बनाएँगे और इस आर्टिफिशियल वूम्ब को बनाने में लगभग दो, इसमें इस आर्टिफिशियल के वूम्ब में लगभग ये दो साल तक जो एम्ब्रियो होगा ये यहाँ पर रहेगा और दो साल के बाद इस हाइब्रिड एलिफेंट एंड Mammoth का जो हाइब्रिड है उसका काफ हमें देखने मिलेगा और ये काफ नया जानवर बन जाएगा। ये genetically engineered mammoth elephant hybrid होगा एंड ये कुछ Woolly Mammoth जैसा ही देखने में और हर प्रकार से होगा। तो दोस्तों ये कंपनी कोलोसल है, इसके जो सीईओ हैं ये रहे, इन्हीं की तस्वीर है, इनका नाम है बेन लैम और इनका कहना है कि एनवायरनमेंट के लिए बहुत बेनिफिशियल होगा और इसके लिए कह रहे हैं कि जब Mammoth जब पृथ्वी से एक्सटिंक्ट हो गए तो पृथ्वी में एक इकोलॉजिकल वॉइड हो गया आर्कटिक में, तो आर्कटिक में एक गैप हो गया। तो जब Mammoth रहा करते थे तो आर्कटिक में अगर आप देखें तो ग्रासलैंड्स हुआ करते थे, क्योंकि Mammoth क्या करते थे, इतने भारी जानवर जब इस पर रोम किया करते थे, विचरण किया करते थे, तो वो ट्रैम्पल कर देते थे सब कुछ और इस प्रकार से ग्रासलैंड्स वहाँ पर रहते थे, तो ऊंचे ऊंचे पेड़ नहीं होते थे। तो इस प्रकार से ये ग्रासलैंड्स ठंड के टाइम में स्नो कवर्ड हो जाते थे, तो जिस वजह से सोलर इंसोलेशन रिफ्लेक्ट हो जाती थी। जब ये हाथी इस ग्रासलैंड्स पर दौड़ा करते थे तो इस प्रकार से जो फ्रोजन, जो स्नो गिर रहा है वो भी कॉम्पैक्ट हो जाता था और जाके सॉइल से मिक्स हो जाता था। तो इस प्रकार से परमाफ्रॉस्ट मजबूत होती थी। जैसे ही इसका, इनका कहना है जैसे ही Mammoth खत्म हो गए वैसे ही आप अगर देखें तो इन इलाकों में ये ग्रासलैंड्स धीरे-धीरे खत्म होने लगे और ग्रासलैंड्स की जगह किसने ले ली, ट्रीज ने, ट्रीज ने उसकी जगह ले ली। तो अब वापस से यहाँ पे Mammoth अगर हम ले आएँगे तो ये ट्री एंड मॉस की जगह वापस से वहाँ पे ग्रासलैंड होने लगेंगे और Mammoth जब दौड़ेंगे तो इस प्रकार से परमाफ्रॉस्ट भी स्टेबल हो जाएगा। तो परमाफ्रॉस्ट जो तेजी से पिघल रही है और ग्रीन हाउस गैस एमिट कर रही है वो भी नहीं होगा। तो इस प्रकार की टेक्नोलॉजी, इस प्रकार के टेक्निक को इन्होंने कहा है क्लाइमेटिक जियो इंजीनियरिंग, जो आपको मालूम है क्लाइमेट जियो इंजीनियरिंग हमने पढ़ा भी है, तो एक प्रकार का ये भी क्लाइमेट जियो इंजीनियरिंग टेक्निक है। तो दोस्तों अब ये कितना सक्सेसफुल होगा, एनवायरमेंटलिस्ट अपने आप में बहुत ज्यादा इस कह रहे हैं कि एक साइंटिफिक एक्सपेरिमेंट है तो अच्छी बात है, but from you can not justify it from environmental point of view. Environmental point से ये बहुत ज्यादा प्रभाव इंपैक्ट नहीं करेगा, रादर बेहतर है, अन्य तरीके ज्यादा आसान और बेहतर होंगे, ऐसा एनवायरमेंटलिस्ट का कहना है। पर जो भी है दोस्तों, ये एक बहुत इंपॉर्टेंट एक्सपेरिमेंट आने वाले दिनों में होने वाला है। पर यहां पर एक सवाल उठता है जो कि एथिकल सवाल है, क्या हम भगवान का रोल प्ले कर रहे हैं? क्या हम जो जानवर पृथ्वी से हमेशा के लिए खत्म हो गया, जो एक्सटिंक्ट हो गया, उसको वापस अगर हम पृथ्वी में ला रहे हैं तो क्या हम आर वी प्लेइंग गॉड? तो जेनेटिक इंजीनियरिंग से आर वी प्लेइंग गॉड? तो ये एक अपने आप में बहुत बड़ा सवाल है। तो इसका जवाब दोस्तों ना तो हां हो सकता है ना तो ना हो सकता है, कुछ बीच में जरूर होगा। दोस्तों आज की क्लास पसंद आई हो तो लाइक जरूर करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, Pathfinder चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Unacademy जब भी आए यूज द कोड KC10, क्योंकि जब आप ये कोड यूज करेंगे तो आपको सिर्फ 10% ऑफ नहीं मिलता है, best mentorship, direct hand holding and best notes मिलते हैं। और जो गाइडेंस है दोस्तों वो सारे subjects of GS, SA, geography optional में आपको मिलती है। दोस्तों आपको बता देता हूं, आखिरी दिन था, आखिरी दिन है आज प्राइस का, तो आपको एडिशनल 10% डिस्काउंट मिल रहा है एंड 10% ऑफ तो आपको KC10 से मिलता ही है। तो KC10 कोड का तो इस्तेमाल करें। पर दोस्तों आखिरी दिन है तो Unacademy सब्सक्रिप्शन लेने का अगर आप सोच रहे हैं तो अभी से बेहतर आपको वक्त नहीं मिलेगा। आपको मैं प्राइसेस बता देता हूं दोस्तों, एक साल की कीमत है चालीस हजार पंचानवे रुपए, दो साल की forty six seven four zero, तीन साल की सिक्सटी थ्री फोर फाइव, एक साल की प्लस जीएस की है फोर्टी थाउजेंड नाइनटी फाइव, एक साल की प्लस कॉम्बो की है forty six thousand seven hundred forty rupees. इसमें जीएस भी है, ऑप्शनल भी है। आइकनिक जीएस की कीमत है sixty three four five, iconic GS plus optional combo एक साल की है sixty three nine eight nine rupees की। तो दोस्तों ये प्राइसेस बढ़ जाएंगे, तो आपको बुक्स भी मिल रही है, आपके घर पहुंचा दी जाएंगी। दोस्तों ये सब आपको बेनिफिट अभी मिल रहा है, तो जल्दी से जाएं, KC10 कोड का इस्तेमाल करें, Unacademy सब्सक्रिप्शन लें, नीचे एक लोन का लिंक है उसका इस्तेमाल करें और जल्दी से जाएं, जाके वहां पे फॉर्म भर दें। इसके सिवा दोस्तों आपको कहना चाहूंगा, मेगा सब्सक्रिप्शन कॉम्बैट है, 10 करोड़ की स्कॉलरशिप प्राइस है, लीजेंड्स विजडम सीरीज चल रहा है, उसका फायदा उठाएं। प्लस एंड आइकनिक कोर्सेज भी आपको सब मिल रहे हैं, आपको कीमत स्क्रीन पर दिख रही होगी। दो साल की प्लस सब्सक्रिप्शन चौसठ हजार आठ सौ, दो साल की आइकनिक एक लाख चार हजार एक सौ पचहत्तर, एक साल की ऑप्शनल चौबीस हजार सात सौ पचास रुपए। ये सारी कीमतें तब है जब आप KC10 कोड का इस्तेमाल कर रहे हैं। फ्री टेस्ट सीरीज अवेलेबल है और इसके साथ दोस्तों 15 सितंबर से नए बैचेस भी स्टार्ट हो रहे हैं, तो जल्दी से इनका फायदा उठाएं और Unacademy सब्सक्रिप्शन लें। Thank you so much for joining, have a great day and let's crack it.